जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी जीडी भर्ती 2021 के अंतर्गत जो आपका फॉर्म अप्लाई हो रहा है उसमें फ़ोटो कैसा होना चाहिए, क्योंकि दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाए थे जिसमें आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आया था फ़ोटो को लेकर। काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि फ़ोटो पर कौन सा डेट होना चाहिए, फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, फ़ोटो कितना पुराना होना चाहिए, साथ ही फ़ोटो पर जो है डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए या फ़ोटो पर नाम होना चाहिए। काफ़ी सारे जो है इस तरह के आप लोगों का सवाल आया था पिछले वीडियो में। तो मैं आज की इस वीडियो में इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन के माध्यम से जो है आप सभी को इसके जानकारी देने वाला हूं कि आपका फोटो कैसा होना चाहिए, कितना पुराना होना चाहिए, यानी कि इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन में इसके बारे में जानकारी दिया गया है। और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को बता दें कि जितने भी फॉर्म रिजेक्ट होते हैं, चाहे वह एसएससी डिपार्टमेंट के अंतर्गत हो या रेलवे डिपार्टमेंट के अंतर्गत हो या बैंकिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत हो, सभी फॉर्म रिजेक्ट होने के कारण एक ही होता है फोटो। और अभी हाल ही में आप सभी देखे होंगे कि रेलवे के अंतर्गत जो है ग्रुप डी पोस्ट पर जो भर्ती आया था 2019 में, उस भर्ती का जो है लाखों स्टूडेंट का जो है फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं केवल फोटो के कारण, और मॉडिफिकेशन का लिंक भी नहीं दिया गया है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके जितने भी सवाल है सभी सवाल का जवाब आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो वीडियो में बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये एसएससी जीडी का ऑफिशियली नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन में इसके बारे में जानकारी दिया गया है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, in the online application form candidate are required to upload the scanned colour passport size photograph in JPG format. यहाँ पे आपको बता दें कि बताया गया है पासपोर्ट साइज जो है आपका फोटो होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और वह मिनिमम 20 के बी से लेकर मैक्सिमम 50 के बी तक के बीच में होना चाहिए, यानी कि 50 के बी से ज़्यादा आपका फोटो नहीं होना चाहिए और 20 के बी से कम नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है the photograph should not be more than three month old from the date of publication of the notice of examination. तो यहाँ पे आपको बता दें, सिंपल यहाँ पे बताया गया है कि जिस दिन ये नोटिफिकेशन जो है एसएससी जीडी का पब्लिकेशन किया गया है, यानी कि पब्लिक किया गया है, उसके थ्री मंथ पहले का अगर आपके पास फोटो है तो आप उसे यूज कर सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा पुराना है तो आप उसे यूज नहीं कर सकते हैं। यानी कि सिंपली आपको बता दें तो अगर देखा जाए तो 17 जुलाई को जो है इसका नोटिफिकेशन आया था, आप सभी को पता होगा कि 17 जुलाई को ये नोटिफिकेशन आया था। तो थ्री मंथ अगर आप बैक जाते हैं तो ये हो जाएगा 17 अप्रैल, 17 अप्रैल आपका हो जाएगा। तो 17 अप्रैल के बाद का अगर आपके पास फ़ोटो है तो आप उसे यूज कर सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा पुराना फ़ोटो है तो आप उसे यूज ना करें। अगर आप सभी यूज करते हैं तो हो सकता है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाए, तो इसलिए 17 अप्रैल के बाद का फ़ोटो जो है आप सभी यूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया है The date on which the photograph has been taken should be clearly printed on the photograph. यानी कि यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो आपको फोटो पर डेट डालना है वह डेट जो है किस दिन को आप फोटो वो क्लिक करवाए थे, यानी कि वो फोटो बनवाए थे, वह डेट वहाँ पे आपको मेंशन करना है। तो अगर आपके पास सिंपल फोटो है उस पर कोई भी डेट नहीं है तो आप सभी जो है जिस दिन फॉर्म अप्लाई कीजिएगा उसी दिन का डेट आप सभी उस पर मेंशन कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाला है। लेकिन फोटो जो है तीन मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, ये आप सभी को पहले बता देते हैं। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है, आप सभी देखेंगे कि application without such date printed on the photograph will be rejected. तो अगर सिंपल फोटो आप अपलोड करते हैं यानी कि उस पर अगर डेट मेंशन नहीं है तो आपका जो है फॉर्म रिजेक्टेड कर दिया जाएगा, यहाँ पे क्लियर बताया गया है। इसके बाद बताया गया है the photograph should be without cap, यानी कि विदाउट कैप का फोटो होना चाहिए। कैप आप टोपी जो होता है विदाउट कैप का आपके पास फोटो होना चाहिए। और both ear should be visible, यानी कि दोनों कान जो है आपका फोटो में क्लियर दिखाई देना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं कि फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसा है। तो फ़ोटो का बैकग्राउंड कोई भी हो आप सभी जो है यूज कर सकते हैं, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो यहीं तक कुछ जानकारी। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SSC GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए बेस्ट बुक यानी कि कंप्लीट गाइड अगर आप सभी परचेज करना चाहते हैं तो आप सभी चक्षु पब्लिकेशन का बुक परचेज कर लीजिए, क्योंकि यह एक कंप्लीट गाइड है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ SSC GD का एक प्रैक्टिस सेट भी है, इसे भी आप सभी परचेज कर सकते हैं, यानी कि यह कंप्लीट गाइड है और एक प्रैक्टिस सेट है। तो ये एसएससी के अगर SSC GD की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन दोनों बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या ऑफलाइन मार्केट से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। काफ़ी कम प्राइस में आपको ये बुक देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और कोई भी आपके पास अगर सवाल है SSC GD भर्ती को लेकर तो आप सभी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम आईडी kp study point पर आप सभी हमसे पर्सनली बात भी कर सकते हैं। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे फोटो को लेकर जो भी आपके मन में डाउट था, सभी डाउट मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिए हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।